Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, बारिश आने से पहले हमें अपने प्लांट की सब प्लांट्स की केयर करनी है। और फ्रेंड्स, ये आज मैं तुलसी प्लांट की केयर करूंगी फ्रेंड्स। और बारिश आने से पहले आपको अपने प्लांट में न्यूट्रिशंस देने हैं ताकि आने वाले टाइम पे हमारा प्लांट अच्छी ग्रोथ करे। और ये बारिश का मौसम फ्रेंड्स तुलसी प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा है, ग्रोइंग है इसका पीरियड। ये बारिश में हमारा प्लांट बहुत ही हेल्दी होता है फ्रेंड्स। इसको अभी तक मैंने इसको धूप से बचा कर रखा है और कभी कभी बीच में फ्रेंड बारिश होती है तो मौसम चेंज की वजह से मेरा प्लांट भी देखिए मुड़ी मुड़ी पत्तियां हो गई हैं और कोई कोई पीली पत्ती भी ऐसे हो रही है फ्रेंड्स। तो इसमें न्यूट्रिशंस की कमी है, थोड़ा मौसम थोड़ा चेंज हो रहा है बार बार। तो अभी बारिश कहीं कहीं रेनी सीजन शुरू भी हो चुका है फ्रेंड्स। तो हमारे यहाँ भी बारिश इतनी नहीं हुई है शुरू, तो अभी मैं इससे पहले इसको फर्टिलाइज़र दूँगी फ्रेंड्स। और ये मेरा देखिए एक पुराना तुलसी प्लांट है फ्रेंड्स, और मैं इसको मंथ में एक बार तो फर्टिलाइज़ करती ही रहती हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, तुलसी के प्लांट के बारे में आपको सबको ही पता है, हमारे लिए ये बहुत ही तुलसी जी हमारी पूजनीय है फ्रेंड्स। हम इसकी पूजा करते हैं और इसमें लक्ष्मी जी का वास माना गया है। जिस घर में भी तुलसी प्लांट है फ्रेंड्स, उस घर में बहुत ही सुख शांति सुख समृद्धि बनी रहती है। और इसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ तो हैं ही, आपको पता है फ्रेंड्स, इसकी पत्तियां हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। हम इसको इंटेक भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। चाय में चाय पत्ती चाय बनाते हैं उसमें हम इसको डाल सकते हैं फ्रेंड्स। और ये जो सर्दी जुकाम में हमें बहुत ही फ़ायदा करती हैं। गला अगर आपका ख़राब है तो उसमें भी ये बहुत ही फ़ायदा करती हैं। तो फ्रेंड्स, अभी मैंने अपने प्लांट की सारी मिट्टी हटा दी है फ्रेंड्स साइड से, और अब मैं इसमें एक चम्मच हल्दी दूंगी फ्रेंड्स, 1-1.5 चम्मच मैं इसमें हल्दी डाल दूंगी। हल्दी हमारे तुलसी प्लांट के लिए बहुत ही लाभदायक है। अगर आपके प्लांट में फंगस है या रूट्स ख़राब हैं या जैसे भी प्लांट के ऊपर से पता चल जाता है कि इसमें कुछ हमारी मिट्टी में न्यूट्रिशंस की कमी है और फंगस वगैरह है, चींटी वगैरह है, तो इसमें आपको 15 दिन में एक चम्मच हल्दी ज़रूर डालते रहना चाहिए। दूसरा है फ्रेंड्स ये वर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास काउडंग है तो बहुत ही बेस्ट है, इसके लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र है काउडंग फर्टिलाइज़र। और मेरे पास फ्रेंड्स वर्मी कंपोस्ट है तो मैं यही 2-3 मुट्ठी इसकी अपने प्लांट में दे दूँगी। वर्मी कंपोस्ट भी एक पूरा न्यूट्रिशंस भरा फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स। आप इसको देकर इसको हर प्लांट में दे सकते हैं। फिर आप चाहे अलग से जो न्यूट्रिशन देते हैं वो अलग बात है, लेकिन वर्मी कंपोस्ट एक फुल न्यूट्रिशंस हमारे प्लांट को दे देता है। और फ्रेंड्स दूसरा है मैं ये चाय पत्ती। चाय पत्ती नाइट्रोजन का काम करती है, नाइट्रोजन है इसमें और हमारी पत्तियाँ इससे सुंदर बनेंगी, ग्रीन बनेंगी फ्रेंड्स। तो चाय पत्ती मेरे पास यूज्ड चाय पत्ती मैं धोकर अच्छी तरह 5-6 बार धोकर इसको सुखा कर रखती हूँ, इकट्ठा करके रखती हूँ फ्रेंड्स। और ये भी मैं एक मुट्ठी इसमें डाल देती हूँ फ्रेंड्स। अगर आपको फ्रेश डालनी है तो आप 1 चम्मच ही डालेंगे, क्योंकि उसमें ज़्यादा नाइट्रोजन की मात्रा होती है। और जो हम ये धोकर सुखाते हैं इसमें थोड़ी कम नाइट्रोजन रहती है, तो आप इसको अगर ज़्यादा भी डाल देंगे तो इसका कोई नुकसान नहीं होगा फ्रेंड्स। और जितना फर्टिलाइज़र हमने साइड में दिया है फ्रेंड्स, अब हम उसको मिट्टी से कवर कर देंगे, क्योंकि कुछ भी फर्टिलाइज़र आप देते हैं तो उसको बाद में कवर ज़रूर कर दीजिए, नहीं तो फिर वो हमारा पानी के साथ बह के ऊपर निकल जाएगा या फिर वो हवा वगैरह में उड़ भी सकता है हमारा फर्टिलाइज़र जो हमने दिया है, इसलिए उसको आप मिट्टी से कवर कीजिए। ये है मेरा दूसरा प्लांट फ्रेंड्स। ये 1 मंथ पहले ही मैंने फ्रेंड्स लिया है, क्योंकि मेरी एक तुलसी और थी वो सूख गई थी। जैसे ही आपका तुलसी का प्लांट सूखे तो तुरंत दूसरा प्लांट आप ले आइए फ्रेंड्स। ये शुभ होता है लाना, ऐसे अपनी तुलसी सूखने नहीं देनी चाहिए। अगर सूख गई तो तुरंत दूसरा प्लांट लगाइए आप, क्योंकि हमारे घर में लक्ष्मी का वास हमेशा रहना चाहिए फ्रेंड्स। और ये देखिए मैं इसको शुरू से ही बुशी बनाने की कोशिश कर रही हूँ फ्रेंड्स। जैसे ही मैं इसको लाई थी मैंने ऊपर से इसकी ब्रांचेज कट कर दी थी, और अभी भी जो नई नई ब्रांच थोड़ी बड़ी हो जाती हैं उनको आप ऊपर से 2-4 पत्ती उनकी ऐसे पिंच कर दीजिए फ्रेंड्स, वहाँ से 2-3 ब्रांच और आएंगी। अब मैं इसको कोशिश कर रही हूँ कि मैं शुरू से इसको बुशी बना के चलूँ प्लांट को। और अभी मैंने इसमें फ्रेंड्स जहाँ से कट किया मैंने हल्दी भी लगा दी है, और इसमें मैं पहले ही फर्टिलाइज़र दे चुकी थी फ्रेंड्स, तो आज मैं इसमें फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी। आज मैं सिर्फ इसमें हल्दी की 1 चम्मच और डाल दूंगी इसमें, क्योंकि इसमें फंगस ना लगे या फिर चींटियाँ ना हो प्लांट में। तो ऐसे मैं इसको पिंच कर रही हूँ फ्रेंड्स, और ये पत्तियाँ मैं अपनी चाय में यूज़ करूँगी। आप इनको इनटेक भी कर सकते हैं, इसमें बहुत ही मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं हमारे लिए। तो आप इसकी चाय बनाकर पीजिए या फिर ऐसे ही पानी के साथ इनटेक कीजिए। इनको फ्रेंड्स चबाना नहीं चाहिए इसकी पत्तियों को, आप ऐसे ही पानी के साथ निगल सकते हैं। और बीपी, शुगर ये सब में हमारे लिए फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। और ये देखिए इस पर फ्रेंड्स नीचे से भी अब बहुत सारी शूट्स निकल रही हैं। तो तुलसी के प्लांट को आप ऐसे ग्रो कर सकते हैं, शुरू से ही आप उसको ध्यान रखेंगे तो वो बहुत ही बुशी बन जाएगा। पहले वाले प्लांट की मैं इतनी केयर नहीं कर पाई थी, इसलिए वो लंबा स्टेम टाइप हो गया फ्रेंड्स और ऊपर से ग्रोथ कर रहा है। लेकिन उसको भी आप ऊपर से कट करेंगे, हार्ड प्रून भी कर सकते हैं, इतनी हार्ड नहीं लेकिन हाँ आप उसको प्रून कर सकते हैं। और आज मैं सीड्स भी उगाऊंगी फ्रेंड, जो मेरे प्लांट पे पहले वाले पे सीड्स उगे थे तो मैंने इकट्ठे कलेक्ट कर लिए थे इनको। अभी मैं ये मिट्टी में इनको, क्योंकि रेनी सीज़न आ रहा है तो बहुत जल्दी ग्रो हो जाएंगे। वैसे तो हर तुलसी के प्लांट के नीचे आपको बहुत सारे प्लांट निकले हुए मिलेंगे बरसात में, तो मैं इनको यहाँ पर ग्रो करूँगी फ्रेंड्स। मिट्टी मैंने ली है सिंपल जैसी मेरे पास होती है, इसमें मैंने फ्रेंड्स कोकोपीट थोड़ी मिलाई हुई है। अब ऐसे मिट्टी, ऐसे सीड्स इसमें डालकर आप थोड़ी सी मिट्टी इसके ऊपर डाल दीजिए और फिर पानी दे दीजिए या स्प्रे कर दीजिए। ये बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं फ्रेंड्स। 15-20 दिन में हमारे पास कई सारे प्लांट होंगे तुलसी के। तो आप तुलसी किसी को दे भी सकते हैं, ये एक शुभ प्लांट है फ्रेंड्स। कोई आपसे मांगे तो आप दे दीजिए प्लांट। और तुलसी प्लांट आपके पास में ज़रूर होना चाहिए। हमारे सनातन धर्म में फ्रेंड्स तुलसी का बहुत ही महत्व है और ये हर घर में आपको मिलेगा। चाहे फ्रेंड्स कोई गार्डनिंग जानता है या नहीं जानता है, लेकिन ये फिर ज़रूर 2-4 प्लांट तो आपके घर में, हर घर में मिलेंगे आपको friends. Money plant, tulsi plant और फ्रेंड्स एलोवेरा प्लांट, ये कुछ प्लांट हैं जो हर घर में आपको देखने को मिलेंगे और होने भी चाहिए फ्रेंड्स हमारे पास। ये प्लांट हमें फ्रेंड्स ऑक्सीजन भी देते हैं, हमें हमारे स्वास्थ्य को भी ठीक रखते हैं। और फ्रेंड्स इनको देख के बहुत ही फ्रेशनेस मिलती है ग्रीन ग्रीन प्लांट को देख के। तो फ्रेंड्स मैंने अपने प्लांट को इधर पूरी तरह से फर्टिलाइज़ कर दिया। मैं इसमें पानी दे दूँगी फ्रेंड्स। पानी फर्स्ट टाइम जब आप फर्टिलाइज़ करते हैं अपने प्लांट को तो उसमें खूब पानी देना चाहिए। और फ्रेंड्स इनमें आप लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बनाकर दे सकते हैं। अगर आपके पास कावडंग नहीं है तो फ्रेंड्स उपले जो होते हैं फ्रेंड्स उनका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर दीजिए, वो इसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। और ये देखिए मैं अब स्प्रे करूँगी पत्तियों पे, हल्दी का मैं स्प्रे करूँगी। मैंने एक चम्मच इसमें हल्दी ली है फ्रेंड्स और मैं अब इस पर सारे प्लांट पे स्प्रे करूँगी, क्योंकि पत्तियों में जो भी समस्या होगी वो इससे ठीक हो जाएगी और हमारा प्लांट अच्छी ग्रोथ करेगा। तो फ्रेंड्स आप हल्दी का स्प्रे हल्दी पानी में मिलाकर किसी भी प्लांट पे स्प्रे कीजिए, बहुत ही अच्छा फंगिसाइड का काम करता है। और कुछ भी पेस्ट आपके प्लांट पे लगा है पत्तियों में तो इससे, और चींटियाँ भी इससे अगर ऊपर होती हैं, जैसे ऊपर चढ़ी होती हैं, वो भी नीचे गिर जाएंगी इससे। तो आप मैं दूसरे प्लांट पे भी स्प्रे करूँगी। और जो जहाँ से मैंने कट किया है फ्रेंड्स, यहाँ मैंने हल्दी का पेस्ट लगा दिया है ताकि हमारी स्टेम ऊपर से सूखे ना। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर कीजिए फ्रेंड्स। और नए हैं तो मेरे चैनल पर तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए friends. Thank you my lovely friends.